जहें दोस्तों अन्दमातरम, इस समय देश में एक आजीव सी हल चल है, लोग इस बात के confusion में है कि क्या वाकई में इंडिया का नाम भारत किया जा रहा है, लेकिन जब यह सवाल हमारे मन में आता है कि इंडिया नाम भारत किया जा रहा है, तो फिर एक चीज और दिमाग में आती कि भारत लुब पहले से कहते हुए आ रहे हैं भारत माता की जय हुआ हम लोग कहते हैं न तो ऐसे में आखिर जब यह उद्धियन चीज की हम बात कर रहे हैं कि यह नहीं ऐसा सुन्ने में आ रहा है कि जो इंडियन गवर्मेंट है या भारत की जो सरकार है वो अब इंडिया का नाम ऑफिशिली ना चेंज करके भारत करने जा रही है इसके पीछे ऑव्विस सी बात है एक बड़ा रीजन ये भी समझ में आता है कि जो अपोजिशन पार्टी का जो एक पूरा का पूरा संगधर मना है वो कहीं न कहीं उसने अपना नाम जब से इंडिया रखा तब तो भी एक बेचेंदी देखी जा रहे है तो अब विसी बात है उससे भी इसको जोड़कर देखा जा रहा है तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर जो ये पूरा का पूरा एक कारेक्रम चल रहा है इसकी उपर किस नेता ने क्या कुछ कहा है और सबसे बड़ी बात ये कि जी टुएंटी से ठीक पहरे देश के नाम को लेकर सियासी घमासान शुरू हो चुका है इस पूरी बहस की शुरुआत राश्ट्रती वहन से आये निमंतरन पत्र से हुई जि इस निमंतरन पत्र के सामने आने के बाद से ही विपक्ष हमला वर हो गया है इंडिया गडबंधन के नेताओं के दावा है कि इंडिया या भारत वाली बहस के बीजे बीजेपी का डर है तो आई ये जानते है कि किस विपक्षी नेता ने इसके उपर क्या का है सबसे पहले मंगाल की सीम मम्त बेनरजी ने केंद सरकार पर निशाना साथते हुए का कि उन्हों मतलब की केंदर ने इंडिया का नाम बदल दिया जी ट्वेंटी शिकर सम्मिलन के रातरी भोज के निमंतरन कार्ड में भारत का उलेक किया गया है अंग्रेजी में हमें इंडिया और इंडियन कंस्टिउशन और हिंदी में हम भारत और भारत का सम्मिदान कहते हैं इसमें नया क्या है लेकिन इंडिया नाम से दुनिया वाकिफ है अचानक ऐसा क्या हुआ कि उन्हें देश का नाम बदलना पड़ गया जाहिर सी बात है मतलब आप खुद भी बताईए आपने कब सुना है किसी देश का नाम बदलते हूँ तो मिलाडू के सीम और डीम के अध्यक्षे एमके स्टालीन ने कहा कि फासिवादी बीजेपी शासन को खाड़ फेकने के लिए विवक्षी दरों ने एक जो ठोकर कड़ बंदन को इंडिया नाम दिये लेकिन अब बीजेपी इंडिया को भारत में बदलना चाहती है बीजेप इंडिया नाम के गडबंदन बना है उसी तन से पिये मोदी इंडिया नाम के प्रती नफरत जराहिर तोर पर अपनी जाहिर कर रहे हैं अगर वे अंग्रेजों के इतने ही खिलाफ है तो उन्हें राशप्ति भवन जो की वायसराय का घर था उसका भी त्याक कर देना तो क्या वे देश का नाम बदल देंगे देश 140 क्रोड लोगों का है किसी पार्टी का नहीं मान लीजे कि अगर इंडिया कर बंदन नाम बदल कर भारत रखता है तो क्या वे भारत का नाम बदल कर बीजेपी कर देंगे एक कैसा मजाक है मतलब बीजेपी को लग रहा है कि उ इंडिया शब्द से कोई दिक्कत नहीं थी। इंडिया कटबंदन बनने के बाद इन्हें दिक्कत अवबिस सी बात होने लगी इनके दिलों में एक नई नफरत पैदा हो गई। ये इस बात को पचा नहीं पा रहे हैं कि इंडिया कटबंदन को जंता ने स्वीकार कर लिया है मेंगाई, बिरुजगारी, अडानी के खिलाफ जाच, चीन, लदाग, जमुकिश्मीर और मनीपूर हिंसा जैसे एहम मुद्दों से बीजेपी लगतार ध्यान भटकाने की कोशिश करती रहती है। वहीं बिहार के डिप्टी सीम और राजट नेता तिजस्वी आदव ने कह देखे, इंडिया गडबंदन का नारा है, जुड़ेगा इंडिया जीतेगा भारत, अगर उन्हें इंडिया से दिक्कत है तो उन्हें भारत से भी दिक्कत होनी चाहिए, ये बीजेपी के लोग डरे हुए हैं, इंडिया भारत है और भारत इंडिया है, ये घबराट की रखने से बीजेपी डर चुकी है। कॉंगर्स नेता संदीप दिक्षित ने कहा कि अगर आप हमारे समिधान पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हैं इंडिया भारत भारत कई संदर्गों संस्कृति में प्रचले थे। यह भाषा का मामला है मुझे नहीं लगता कि नामों से वहीं आमान्दी पार्टी नेता रागवचड़ा ने कहा कि हमारी राष्ट्री पैचान बीजेपी की नीजी समपत्ती नहीं है। कॉंगर्स नेता पवन खेडा ने कहा कि पिये मोधी को अब इंडिया नाम से दिक्कत हो रही है और अब इसका नाम बदलकर भारत कर रहे हैं हमें कोई दिक्कत नहीं है कि आप हमसे हमारे नेता हों हमारे विचारधाराज से नफरत करते हैं लेकिन भारत भारत भारती उससे नफरत ना करते हैं।